लॉक्डाउन ने हमें अपने एक किचिन अप्लाइंस का सही यूज़ करना सिखा दिया है जिस अप्लाइंस में हमने बहुत केक्स और पीज़ाज बनाए हैं क्या आप उस अप्लाइंस का नाम गैस कर सकते हैं ओवन ये भी कोई पुछने की बात है नाम तो आपने सही गैस किया पर इसे ओवन नहीं अवन कहते हैं O-V-E-N is oven and not oven So next time when you make cakes and pizzas, please use your oven Cakes और पीज़ाज देखकर तो बच्चों क्या बड़ों की भी appetite बढ़ जाती है Appetite? जी हाँ A-P-P-E-T-I-T-E Appetite यानिकी भूख क्या आप जानते हैं क्यों बढ़ जाती है appetite? क्योंकि cakes और pizzas delicious होते हैं अक्सर मैंने लोगों को कहते सुना है I want to eat some delicious dish मैं आपको बता दू Dish कुछ नहीं होता है It's dish D-I-S-H dish सही कहा आपने और ये भी जरूर याद रखें कि cakes and pizzas healthy food की category में नहीं आते हैं हाँ क्योंकि इन dishes में sugar होती है ध्यान दीजिएगा sugar S-U-G-A-R sugar होता है ना कि sugar जिसे often यानि कि अक्सर खाने से हमारा वेट बढ़ सकता है हम वेट ना बढ़े इसके लिए हम शुगर को जैगरी से रिप्लेस कर सकते हैं J-A-G-G-E-R-Y जैगरी यानि कि good एक बहुत ही healthy option है आईए अब एक टेलेफॉनिक conversation सुनते हैं अच्छानक टेलिविजन देखते देखते मनीश को याद आया कि घर में सीरियल खतम हो गए है चौकिये मत टेलिविजन का सीरियल S-E-R-I-A-L नहीं बलकि C-E-R-E-A-L-S यानि कि अनाज खतम हो गए है मनीश ने अपने friend रितेश को call किया हेलो रितेश क्या कर रहे हो? हाँ मनीश बुक पढ़ रहा हूं बताओ क्या हम ग्रासर के हाँ चल सकते हैं? कहा चल सकते हैं? अरे रितेश क्या तुम ग्रासरी स्टोर नहीं जानते हैं? ओ ग्रासर के हाँ चलना है? तु ऐसा बोलो ना ग्रासर नहीं ग्रासर चलो चलते हैं ग्रासरी स्टोर क्या है Appetite Delicious Delicious Dish Dish Sugar Sugar Often Often jaggery jaggery grocer grocer cereals cereals thank you oss